है दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं आलोक इंडस्ट्रीज़ के क्वार्टर टू के रिजल्ट के बारे में। देखिए ये अभी आया है और आलोक इंडस्ट्री जो है अभी सोलह रुपये नब्बे पैसे पर ट्रेड कर रहा है। तो चलिए देख लेते हैं इसका जो रिजल्ट है कैसा रहा, कैसे नंबर्स रहे। लेकिन उससे पहले अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ अगर कोई आप स्टॉक हमसे डिस्कस करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, हम कोशिश करेंगे उस पर एक डिटेल वीडियो बनाने की। तो चलिए देख लेते हैं रिजल्ट। इधर हम रिजल्ट पर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं। सब्जेक्ट में देखेंगे stand alone and consolidated financial result तो क्वार्टर ऑफ हाफ ईयरली तीस नवंबर सॉरी तीस सितंबर 2022। तो चलिए देखते हैं और इसमें क्या मेरा व्यू रहेगा, क्या मेरा स्टैंड रहेगा, मैं इसको बाय करूंगा या नहीं वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिएगा यहाँ जो है इनकम है हमारी, देखिए इनकम में रेवेन्यू जो है पहले था जो पिछले साल 2021 में था 1873 का किया था, इस बार सोलह सौ सड़सठ का जनरेट किया है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे ये कम है। और क्वार्टर में भी देखेंगे तो 1915 से 1600, तो बहुत फ़र्क यहाँ पर आ गया है। और अदर इनकम देखेंगे तो पहले जहाँ 19 करोड़ सड़सठ लाख की थी वो अब रह गई है इस बार 10 करोड़ नवासी लाख की, बहुत कम। यहाँ पर भी एक डीप हमको देखने को मिला है। यहाँ प्रॉफिट एंड लॉस देख लेते हैं। देखिए प्रॉफिट एंड लॉस देखेंगे तो अभी भी कंपनी लॉस में है। ये देखेंगे जहाँ पिछले क्वार्टर में जून क्वार्टर में 142 का लॉस हुआ था, वहीं अब जाके एक सौ इक्यानवे करोड़ का हो गया है। और यही अगर पिछले साल की इसी तिमाही में देखें तो ये चौहत्तर करोड़ का था, तो लॉस भी लगभग लगभग तीन गुना तक बढ़ गया है। तो बहुत ही बेकार एक रिजल्ट कंपनी ने दिया है। नेट लॉस देखेंगे, नेट प्रॉफिट और लॉस देखिए ब्रैकेट में जो होता है ये लॉस होता है, तो देखिएगा ये तीन गुना हो गया है जो ईयर टू ईयर। और अगर क्वार्टर टू क्वार्टर देखें तो पिछले क्वार्टर से भी बहुत ही ज़्यादा है। 142 का पिछले में था, एक सौ इक्यानवे का इस बार है। कंपनी का ईपीएस देखेंगे, देखिए जो पिछली बार था जून क्वार्टर में उनतीस पैसे का, वो अड़तीस पैसे का माइनस में है, तो ये भी बहुत कम हुआ है। तो कुल मिलाकर जो है कंपनी में देखिए हमेशा से ही लॉस हैं, ईपीएस हमेशा नीचे ही रहा है, हमेशा नीचे की साइड और बढ़ता जा रहा है, जबकि कंपनी को ऊपर उठना चाहिए। और लॉस देखिए हमेशा ही, तो मेरे ख्याल में एक बहुत बुरा ये रिजल्ट हुआ। और कंपनी जो है, इस कंपनी में मैं कोई भी आपको सलाह नहीं दूंगा कि आप इन्वेस्ट करें। तो चलिए देखिए, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि ऐसी ही वीडियो आपको हमेशा मिलती रहें। कोई भी रिजल्ट, कोई भी न्यूज़ कंपनी की आपको यहाँ पर तुरंत से मिलती रहती है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।